Kalakriti the artpreneur YouTube channel पे आपका स्वागत है। अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे यहाँ पे रेड कलर में सब्सक्राइब बटन है, इसको प्रेस कीजिए और इसके बाद ये बेल आइकन है, इसको भी प्रेस कीजिए। यहाँ पे ऑल पे क्लिक कीजिए तो आपका नोटिफिकेशन बटन भी ऑन हो जाएगा। Hello friends, Radhe Radhe. Friends, आज मैं आपके सामने बहुत ही ज्यादा स्पेशल ड्रेस लेके आई हूँ जिसका मुकुट भी बहुत ही प्यारा है। इस तरह से आप देख सकते हैं। यहाँ पे देखिए, हमने निधिवन थीम देने की कोशिश की है। निधिवन मतलब जो वृंदावन में है, वहां पे मान्यता है कि रात में कृष्ण जी अपने गोपियां संग रासलीला रचाते हैं। तो देखिए, निधिवन की थीम देने के लिए यहाँ पे हमने मुकुट पे निधिवन लिखा है, जो कि बहुत ही ज्यादा प्यारा लग रहा है, आप देख सकते हैं। इसके बाद देखिए, रात की थीम देने के लिए हमने क्या किया है, जो बेस कलर लिया है वो ब्लैक लिया है और यहाँ पे तारों की डेकोरेशन की है, तो काफी अच्छी यहाँ पे डेकोरेशन हुई है। और इसके बाद देखिए, यहाँ पे गोपियां हमने चारों तरफ कृष्ण जी के लगाई है, तो काफी ही सुंदर ये निधिवन की थीम बनी है। तो फ्रेंड्स, मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ इस वीडियो को शेयर कीजिए, इस ड्रेस को शेयर कीजिए अपने फैमिली फ्रेंड्स को, और ये ड्रेस बनाइए ताकि घर घर में सब लोग कृष्ण जी के इस मनमोहक श्रृंगार के दर्शन कर सकें। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं ये ड्रेस बनाना बताऊंगी। तो आपके कान्हा जी का जो भी साइज है आप आराम से उनके लिए ड्रेस बना सकते हैं, क्योंकि मैं ये ड्रेस जो है हर साइज में बनाना बताऊंगी। और ये जो मुकुट है ये भी हर साइज में बनाना बताऊंगी, बट इसकी वीडियो नेक्स्ट आएगी। तो अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बटन भी ऑन कर लीजिए, ताकि जैसे ही मैं सुंदर सुंदर ये ड्रेसेस की वीडियोस अपलोड करूं आपके पास उसका नोटिफिकेशन आ जाए। और फ्रेंड्स, प्लीज हमें राधे राधे लिखना बिल्कुल मत भूलिएगा, इससे हमें पता चलता रहता है कि आप हमसे जुड़े हुए हैं और हमें काफी मोटिवेशन मिलता है। तो देखिए फ्रेंड्स, अब इस ड्रेस को छोटा या बड़ा कैसे करेंगे वो मैं आपको बताती हूँ। तो देखिए, पीछे हमने यहाँ पे बेस बनाया है, वो आप घेरा जो है छोटा या बड़ा कर सकते हैं। मेनली हमें यहाँ पे जो छोटा और बड़ा करना है वो गोपियों को करना है, ताकि ड्रेस जो है छोटी या बड़ी हो जाए। तो देखिए, बड़ा करना तो बहुत ईजी है। जो हमने गोपियां के यहाँ पे पांच राउंड्स लगाए हैं वो हम एक्स्ट्रा कर सकते हैं। लाइक मैंने यहाँ पे शुरू में दो डाले, फिर नेक्स्ट राउंड में छह हैं और फिर हमारे जो है ज्यादा हो रहे हैं। तो आप नेक्स्ट राउंड में चार कीजिएगा, उससे नेक्स्ट राउंड में छह कर लीजिएगा या आठ कर लीजिएगा, वो उस तरह से आप इसको बड़ा कर सकते हैं। तो बड़ा तो बहुत ज़्यादा इजी हो जाता है। और आप ये भी कर सकते हैं कि जैसे दो से शुरू किया, फिर सेकंड में आपने चार किए और उसके बाद सिर्फ फर्स्ट और लास्ट वाले में दो दो कर लीजिएगा, उसके बीच में सब में एक एक कर लीजिएगा पफ जो है। तो इस तरह से आपके जो है धीरे धीरे बढ़ेंगे। हमारे काफी जल्दी बढ़े क्योंकि दो के बाद हमने सीधा छह किए। तो आपको जब बड़ा करना हो तो आप धीरे धीरे इसको बड़ा करेंगे तो काफी राउंड जो है एक्स्ट्रा हो जाएंगे। और फिर इसकी आप बॉर्डरिंग कर लीजिएगा। फेस को भी आप बड़ा कर सकते हैं, जैसे कि मैंने यहाँ पे हाफ डबल क्रोशिया के दो राउंड्स लिए, आप एक तो तीन या चार राउंड्स ले लीजिए ताकि फेस जो है और उभर के आएगा, और उसके बाद सेम तरीके से फेस को आगे कंटिन्यू कर सकते हैं। तो इस तरह से गोपियां जो है बड़ी बनाना तो काफी इजी है। अब छोटी कैसे बनाएंगे?
तो देखिए सबसे पहले ये जो बॉर्डरिंग है व्हाइट कलर की, ये आप स्किप कर करके आप क्या कर सकते हैं, व्हाइट की बॉर्डरिंग सिंपल तरीके से कर सकते हैं। सिंगल क्रोशिया तीन चेन, सिंगल क्रोशिया तीन चेन, वो बॉर्डरिंग भी काफी प्यारी लगेगी। तो उससे क्या आपकी ड्रेस जो है, गोपियां जो है काफी छोटी हो जाएगी। सेकंड चीज यहाँ पे देखिए मैंने पांच राउंड लिए हैं, तो आप यहाँ पे कम राउंड्स ले सकते हैं, चार या तीन राउंड्स की ही गोपी बना सकते हैं। फेस आप छोटा कैसे कर सकते हैं, जैसे मैंने फेस में हाफ डबल क्रोशिया के दो राउंड्स लिए हैं, आप एक ही राउंड लीजिएगा। फिर आगे मैंने यहाँ पे सिंगल क्रोशिया दो चेन का ग्रीन कलर के राउंड्स लिए थे, वो पार्ट आप स्किप करके डायरेक्ट पफ यहाँ पे बनाइएगा और यहाँ पे व्हाइट कलर की डायरेक्ट बॉर्डरिंग कर देंगे तो आपका फेस जो है गोपियों का वो छोटा बन जाएगा। तो इस तरह से हम ड्रेस को छोटा या बड़ा कर सकते हैं। तो गोपियों को ही हमें मेनली छोटा या बड़ा करना है। और अगर फिर भी आपको कोई डाउट हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अपना डाउट जो है पूछ सकते हैं। कान्हा जी का साइज मेंशन कीजिएगा और हम कोशिश करेंगे एज सून एज पॉसिबल आपको रिप्लाई कर सकें। तो चलिए फ्रेंड्स ड्रेस बनाना स्टार्ट करते हैं। ड्रेस बनाने के लिए सबसे पहले मुझे यहाँ पे इस तरह से चोली बनानी होती है जो कि मैंने बना ली है। आपके लड्डू गोपाल जी का जो भी साइज है आप उसके अकॉर्डिंग जो है चोली बनाएंगे। सबसे पहले मैंने मेरे चैनल पे एक प्लेलिस्ट अपलोड की हुई है जिसमें मैंने सारे नंबर के लड्डू गोपाल जी के लिए चोली बताई हुई है। तो आपके लड्डू गोपाल जी का जो भी साइज है आप वो वीडियो देख के चोली बना लीजिए। वहां पे मैंने जीरो से छह नंबर तक के कान्हा जी के लिए अलग अलग वीडियोस जो है अपलोड की हुई है। उसके बाद देखिए यहाँ पे चोली के दोनों पार्ट जो है हम स्लिप स्टिच से ज्वाइन करते हैं। यहाँ पे इतना विजिबल नहीं होगा क्योंकि ब्लैक कलर की है। तो ये देखिए यहाँ पे हम इस तरह से ज्वाइन करते हैं स्लिप स्टिच की हेल्प से, तो वो भी मैंने वीडियो में बताया हुआ है। उसके बाद सेंटर से आर्म होल की तरफ कैसे जाते हैं स्लिप स्टिच की हेल्प से, वो भी मैंने उस वीडियो में बताया हुआ है। आगे का घेरा जो है हम यहीं से स्टार्ट करेंगे। अब आगे का घेरा हम पहले बनाएंगे। तो सबसे पहले आप चोली बना लीजिए। उस प्लेलिस्ट पे कैसे जाएंगे पहले मैं वो आपको बताती हूँ और उसके बाद हम घेरा स्टार्ट करेंगे। तो चोली बनाने के लिए प्लेलिस्ट में कैसे जाएंगे मैं आपको बताती हूँ। आप जो भी वीडियो देख रहे हैं उधर मेरा चैनल का नाम है kalakriti द आर्टिप्रेन्योर, आपको उस पर क्लिक करना होगा। तो आपके पास ये देखिए ऊपर जो है होम वीडियोस प्लेलिस्ट, प्लेलिस्ट आ गई, उसको आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको सारी जो है प्लेलिस्ट मिल जाएंगी। यहाँ पे एक प्लेलिस्ट है, ये देखिए how to crochet choli for laddu Gopal, आप इस पे क्लिक करेंगे तो आपके जो भी नंबर के लड्डू गोपाल जी है आप उस चोली पे जाएंगे। जैसे कि जीरो नंबर, पांच नंबर, एक नंबर, मैंने यहाँ पे सारी चोली जो है बता रखी है सारे नंबर के लड्डू गोपाल जी के लिए। तो अगर आपके पांच नंबर के है तो आप पांच नंबर के लड्डू गोपाल जी की चोली के लिए जाएंगे, उसको क्लिक करेंगे और वीडियो देख सकते हैं। तो इस तरह से आप चोली बना सकते हैं। तो चलिए अब हम घेरे की तरफ प्रोसीड करते हैं। मैं ऑलरेडी आर्म होल की तरफ हूँ। यहाँ पे सबसे पहले मुझे क्या करना है, तीन चेन लेनी है।
एक, दो, तीन, तीन चेन जो है मैंने ले ली है। ये डबल क्रोशिया की हाइट की होती है और इसको हम एक डबल क्रोशिया ही मानेंगे। अब इसके बाद देखिए जो इसकी जस्ट बगल वाली चेन है उसमें हमें डबल क्रोशिया डालना है। डबल क्रोशिया एक बार बता देती हूँ कैसे डालते हैं। crochet में एक फंदा है, दो फंदे करूंगी इस तरह से। जस्ट बगल वाली चेन में मैं crochet डालूंगी, धागे को निकालूंगी। तो देखिए तीन फंदे हो गए हैं। अब शुरू के जो दो फंदे हैं वो धागे से निकाल दूंगी। अब ये दो फंदे बच गए हैं, इनको भी धागे से निकाल दूंगी। तो इस तरह से तीन का दो, दो का एक करके हमने ये डबल क्रोशिया बना लिया है। तो यहाँ पे हम ये मानेंगे कि हमने एक ही चेन में दो डबल क्रोशिया डाल दिए हैं। अब नेक्स्ट चेन में एक डबल क्रोशिया डालूंगी। तो देखिए डबल क्रोशिया कैसे डाल रही हूँ, तीन फंदे हो गए, तीन का दो करूंगी, दो का एक। अब नेक्स्ट वाली चेन में हम दो बार डबल क्रोशिया डालेंगे, एक डबल क्रोशिया और ये दो डबल क्रोशिया। नेक्स्ट वाली में एक डालेंगे, अब नेक्स्ट वाली में दो डालेंगे। तो यहाँ पे देखिए मैं एक पैटर्न फॉलो कर रही हूँ जिसमें मैं डाल रही हूँ पहली चेन में दो डबल क्रोशिया डाले, फिर एक डाला, फिर दो डाले, फिर एक डाला, तो ऑल्टरनेट चल रहा है। और इसी तरह से मैं अपना राउंड जो है पहले वाला कंप्लीट करूंगी। तो देखिए पहला राउंड ऑलमोस्ट कंप्लीट हो गया है, बस इसे ज्वाइन करना बाकी रह गया। तो ज्वाइन कैसे करेंगे, देखिए पहला डबल क्रोशिया जो है तीन चेन से बनाया था, उसकी थर्ड चेन में मैं स्लिप स्टिच से इसको ज्वाइन करूंगी। तो देखिए थर्ड चेन में crochet हुक डाल रही हूँ, धागे को निकालूंगी और सीधा इसमें से भी निकाल दूंगी। तो इसे हम बोलते हैं स्लिप स्टिच। तो यहाँ पे फर्स्ट राउंड जो है कंप्लीट हो गया है। फ्रेंड्स अगर हम यहाँ पे जीरो, एक या दो नंबर तक के लड्डू गोपाल जी के लिए अगर ये ड्रेस बना रहे होंगे तो हमें पहला राउंड जो है इस तरह से नहीं लेना होगा, एक दो एक दो। पहला राउंड हमें कैसे लेना होगा, हर चेन में दो दो डबल क्रोशिया डाल के फर्स्ट राउंड कंप्लीट करना होगा। और सेकंड राउंड में ये करना होगा एक दो एक दो ऑल्टरनेट चलना होगा। और थर्ड राउंड जो है जैसे मैं अब आगे पूरा घेरा बताऊंगी उसी तरह से करना होगा, बस एक राउंड जो फर्स्ट वाला है वो एक्स्ट्रा होगा, हर चेन में दो दो डबल क्रोशिया डालने होंगे। तो ये सिर्फ जीरो एक दो के लिए है। आगे का जो घेरा होगा बड़े लड्डू गोपाल जी के लिए, लाइक तीन चार पांच छह जितने भी लड्डू गोपाल जी के लिए अगर आप बना रहे हो तो उसमें हम हम फर्स्ट, फर्स्ट वाला राउंड जो है इसी तरह से बनाएंगे, एक दो एक दो ऑल्टरनेट करके। तो ये आप देखिए सेकेंड राउंड कैसे स्टार्ट करेंगे, हम तीन चेन लेंगे। तो राउंड का जब भी हम स्टार्ट करेंगे तीन चेन लेके ही करेंगे। तो ये फर्स्ट डबल क्रोशिया हो गया है, इसकी जस्ट बगल वाली चेन में एक डबल क्रोशिया डालूंगी। तो ये एक ही चेन में हमारे दो डबल क्रोशिया हो गए हैं। अब नेक्स्ट चेन में एक डबल क्रोशिया डालूंगी, इससे नेक्स्ट चेन में भी एक डालूंगी, इससे नेक्स्ट चेन में दो बार डालूंगी। तो हर तीसरी चेन में इस बार दो बार डबल क्रोशिया डल, डलेगा।
इसमें दो बार डाल दिए हैं। अब नेक्स्ट चेन में एक डालूंगी, तो पहली चेन में एक डाल दिया है, अब दूसरी चेन में एक डालूंगी और तीसरी चेन में दो बार डालूंगी। तो हर तीसरी चेन में इस बार दो डबल क्रोशिया हम डालेंगे और ये राउंड जो है कंप्लीट करके आपको दिखाती हूँ। तो देखिए सेकंड राउंड भी ऑलमोस्ट कंप्लीट हो गया है। जैसे पहले राउंड को हमने ज्वाइन किया था वैसे इसमें ज्वाइन करेंगे। तो पहला डबल क्रोशिया तीसरी चेन से बना था, तीन सॉरी तीन चेन से बना था, उसकी थर्ड चेन में मैं crochet हुक डाल के धागे को निकाल के सीधा इसमें से निकाल दूंगी और स्लिप स्टिच से इसको ज्वाइन कर दिया है। अब थर्ड राउंड की तरफ प्रोसीड करूंगी। तो देखिए तीन चेन लूंगी। राउंड की स्टार्टिंग हम हमेशा तीन चेन लेके पहला डबल क्रोशिया बनाते हैं। अब जस्ट बगल वाली चेन में एक डबल क्रोशिया डालूंगी, तो यहाँ पे एक ही चेन में हमारे दो डबल क्रोशिया हो गए हैं। अब देखिए नेक्स्ट चेन में, मतलब यहां से हम पहली चेन मानेंगे तो एक डबल क्रोशिया डालूंगी, नेक्स्ट चेन में एक डालूंगी, नेक्स्ट चेन में एक डालूंगी और इससे नेक्स्ट चेन में दो बार डालूंगी। तो इस बार हर चौथी चेन में हम दो बार डालेंगे। अब फिर से काउंट करेंगे, अगर पहली चेन में एक बार डालूंगी, सेकेंड चेन में भी एक बार डालूंगी, थर्ड चेन में भी एक डबल क्रोशिया डालूंगी और फोर्थ चेन में दो बार डालूंगी। तो इस बार ये वाला राउंड जो है हम इसी तरह से कंप्लीट करेंगे। तो अभी तक का हमारा पैटर्न क्या फॉलो हो रहा है, फर्स्ट राउंड में हमने एक चेन में एक बार फिर दो बार, सेकेंड राउंड में हमने दो चेन में एक एक बार और थर्ड चेन में दो बार। थर्ड राउंड में हमने क्या किया, तीन चेन में एक एक बार और उससे नेक्स्ट चेन में दो बार। चौथे राउंड में हम क्या करेंगे, चार चेन में एक एक बार डालेंगे और पांचवी चेन में दो बार डालेंगे। और फिफ्थ राउंड में हम क्या करेंगे, पांच राउंड में एक एक बार और छठी चेन में दो बार। तो इस तरह से हमारा ये राउंड जो है आगे के कंप्लीट होते जाएंगे। और अगर जीरो एक दो नंबर के लड्डू गोपाल जी के लिए आप बना रहे हैं तो फर्स्ट राउंड होगा हर चेन में दो दो बार। सेकेंड राउंड कैसे होगा कि एक चेन में एक बार फिर दो बार। थर्ड राउंड में क्या होगा, दो चेन में एक एक बार फिर दो बार। तो आगे के सेम सेम तरीके से चलेंगे, बस फर्स्ट राउंड जो है एक एक्स्ट्रा हो जाता है जिसमें हर चेन में दो दो बार डालेंगे। तो जितना घेरा आपको चाहिए उतना घेरा जो है आप बना लेंगे। मैं यहाँ पे घेरा कंप्लीट करके आपको दिखाती हूँ।
तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने घेरा इस तरह से बना लिया है। यहाँ पे मैं आपको दिखाती हूँ कि कितने इंचीज का घेरा है। करीब साढ़े दस इंच का यहाँ पे मैंने घेरा बनाया पांच नंबर की ड्रेस के लिए। तो करीब दस या ग्यारह इंच की ही मैं ड्रेस बनाती हूँ और थोड़ी सी ड्रेस जो है बढ़ जाएगी क्योंकि गोपियों का ये देखिए बाहर की तरफ आया है। अब ये देखिए आगे का हमें काम क्या करना है, इस तरह से हमें यहाँ पे गोपियां बनानी है और फिर हम इनको ज्वाइन करेंगे, हाथ बनाएंगे। तो आगे का पूरा वर्क जो है इस तरह से चलेगा। तो चलिए अब गोपी बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे मैं ग्रीन कलर के धागे से बनाऊंगी, इसलिए मैंने ग्रीन कलर की ऊन जो है ले ली है। तो अब हम अपना वर्क जो है स्टार्ट करते हैं।
तो अब ये धागा जो है मैं crochet में ऐड करूंगी इस तरह से।
और अब मैं पांच चेन लूंगी, एक दो तीन चार पांच। अब देखिए फर्स्ट चेन में हमें इसको स्लिप स्टिच से ज्वाइन करना है और एक लूप क्रिएट करना है। तो स्लिप स्टिच से ज्वाइन कैसे करेंगे, फर्स्ट चेन में crochet हुक डालूंगी। तो देखिए crochet हुक डाल दिया है फर्स्ट चेन में, धागे को निकालूंगी और सीधा इसमें से भी निकाल दूंगी। तो इस तरह से ये स्लिप स्टिच में से यहाँ पे ज्वाइन हो गया और एक लूप जो है क्रिएट हो गया। आपको दिख रहा होगा, उंगली मैंने यहाँ पे डाली हुई है तो अच्छे से दिख रहा है। अब इसके बाद देखिए दो चेन लेनी है सबसे पहले हमें। ये दो चेन जो है हाफ डबल क्रोशिया की हाइट की है और इसलिए हमने दो चेन ली है और ये हाफ डबल क्रोशिया ही इसको काउंट करेंगे। अब लूप में हमें हाफ डबल क्रोशिया डालने हैं, ना कि कोई चेन में। तो हाफ डबल क्रोशिया कैसे डालते हैं, देखिए crochet हुक में एक फंदा है, दो फंदे करूंगी। अब लूप में crochet हुक डालूंगी, धागे को निकालूंगी। तो देखिए तीन फंदे हो गए crochet हुक में, तीनों को धागे की हेल्प से एक कर दूंगी। तो इस तरह से हाफ डबल क्रोशिया जो है डल गया है। तो इस तरह से दूसरा हाफ डबल क्रोशिया जो बन गया है, पहला दो चेन से बना था, दूसरा हमने डाला है। अब एक बार और बताती हूँ हाफ डबल क्रोशिया। crochet हुक में एक फंदा है, दो फंदे करूंगी इस तरह से, लूप में crochet हुक डालूंगी, धागे को निकालूंगी, तीन फंदे हो गए, धागे की हेल्प से इनको एक कर दूंगी। तो इस तरह से ये हाफ डबल क्रोशिया जो है बन गया है। अब फिर से हाफ डबल क्रोशिया डालूंगी, तो ये चौथा हाफ डबल क्रोशिया हो गया, फिर से हाफ डबल क्रोशिया डाल रही हूँ। और इस तरह से ये पूरा लूप जो है कवर करूंगी हाफ डबल क्रोशिया डालते हुए। जितने इसमें हाफ डबल क्रोशिया डाल सकते हैं उतने मैं डालूंगी। तो यहाँ पे देखिए मेरा ये राउंड जो है कंप्लीट हो गया है। मेरे तेरह डबल तेरह हाफ डबल क्रोशिया यहाँ पे डले हैं। अब देखिए मुझे राउंड को एंड करना है, स्लिप स्टिच से ज्वाइन करूंगी। तो पहला double crochet half double crochet जो है दो चेन से बना था, उसकी दूसरी चेन में मैं crochet हुक डाल रही हूँ, धागे को निकालूंगी और सीधा इसमें से भी निकाल दूंगी। तो इस स्लिप स्टिच से ज्वाइन हो गया है। इसी तरह से हमें राउंड का एंड करना होता है। अब फ्रेंड्स सेकेंड राउंड स्टार्ट करूंगी, डायरेक्ट हाफ डबल क्रोशिया डालूंगी, कोई दो चेन नहीं बनाऊंगी और फिर से जो लूप बना हुआ है उसी में डालूंगी। तो देखिए crochet हुक में दो फंदे करूंगी। अब लूप में देखिए बीचों बीच मैंने क्रोशिया डाला है, धागे को निकालूंगी, तीन फंदे हो गए और तीन का एक कर दूंगी। तो इस तरह से अगला हाफ डबल क्रोशिया भी डालूंगी, अगला हाफ डबल क्रोशिया डालूंगी, अगला हाफ डबल क्रोशिया डालूंगी। इसको पूरे को इस तरह से कवर करूंगी और दिखाती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स राउंड को मैंने कंप्लीट कर दिया है। इसमें आपके अप्रोक्सीमेटली थर्टीन या फोर्टीन आएंगे। तो यहाँ पे राउंड जो है कंप्लीट किया है। अब मुझे इसको ज्वाइन करना है। तो देखिए यहाँ पे जो पहला double crochet half double crochet था उसकी चेन में मैं यहाँ पे स्लिप स्टिच से इसको ज्वाइन कर दूंगी और ये राउंड जो है कंप्लीट कर दूंगी। अब एक चेन लूंगी, एक और चेन लूंगी, तो दो चेन ले ली है, वर्क को रोटेट कर दूंगी। और अब यहाँ पे मुझे जो पहला वाला चेन है उसमें सिंगल क्रोशिया करना है। सिंगल क्रोशिया एक बार मैं फिर से आपको बता दूंगी। अब फिर से दो चेन लूंगी, एक दो, नेक्स्ट चेन में सिंगल क्रोशिया करना है। कैसे करते हैं देखिए, crochet हुक में एक फंदा है, नेक्स्ट चेन में डालूंगी और धागे को निकालूंगी, दो फंदे हो गए, धागे की हेल्प से इसको एक कर दूंगी। तो यहाँ पे सिंगल क्रोशिया हो गया। अब दो चेन लूंगी, नेक्स्ट चेन में सिंगल क्रोशिया, फिर दो चेन लूंगी, नेक्स्ट चेन में सिंगल क्रोशिया, और इस तरह से अपना वर्क जो है कंप्लीट करके आपको दिखाती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से मैंने राउंड जो है कंप्लीट कर दिया है। लास्ट चेन में भी मैंने सिंगल क्रोशिया दो चेन ले ली है। अब मुझे इसको ज्वाइन करना है। तो देखिए स्टार्टिंग में हमने दो चेन ली थी, तो उस वजह से यहाँ पे हमारा गैप बन गया है, उसमें मैं यहाँ पे स्लिप स्टिच से इसको ज्वाइन करूंगी। तो इस तरह से मैंने ज्वाइन कर दिया है। तो ये राउंड जो है कंप्लीट होता है। अब हमें क्या करना है, दो चेन लेनी है, एक दो। अब देखिए जो सिंगल क्रोशिया था, ये जो गैप है, ये पूरे को उस इस तरह से उठाना है, कोई चेन में नहीं लेना, ये पूरे को उठाना है। तो इस तरह से उठाऊंगी और यहाँ पे धागे को निकालूंगी। तो दो फंदे हो गए हैं crochet हुक में। अब दो का एक करूंगी धागे की हेल्प से। तो बेसिकली हमने सिंगल क्रोशिया किया। अब फिर से दो चेन लूंगी। अब नेक्स्ट वाला जो सिंगल क्रोशिया उसको भी उठाऊंगी, नीचे जो गैप है उसमें ये जो चीज है ये फिर से उठाऊंगी और यहाँ पे सिंगल क्रोशिया कर दूंगी। अब एक चेन लूंगी, वर्क को उल्टा करूंगी। अब देखिए यहाँ पे हमने ये दो जो है छोटे छोटे लूप क्रिएट कर दिए हैं। अब इसमें हमें वर्क करना है। तो अब आगे का वर्क मैं कैसे करूंगी ध्यान से देखिएगा। अब हमें पफ स्टिचेस बनाने हैं, तो कैसे बनाएंगे देखिए, crochet हुक में ये धागा है। अब यहाँ पे इसको हल्का सा लंबा कर लूंगी। अब जो हमारा ये जो गैप बने, दो छोटे छोटे लूप बने, इसमें मैं crochet हुक डालूंगी, धागे को निकालूंगी। तो दूसरा पफ स्टिच हो गया है। और अब crochet हुक में एक फंदा लूंगी, अब फिर से इसमें डालूंगी, ये तीन बार हो गया है, फिर से फंदा लूंगी, फिर इसमें डालूंगी, चार बार हो गया है, फिर फंदा लूंगी, पांच बार हो गया है, फिर फंदा लूंगी, और ये छह बार हो गया है। तो टोटल इस तरह से मैंने छह बार निकाल लिया। अब ये सारे फंदों को धागे की हेल्प से एक कर दूंगी और एक चेन ले लूंगी। तो इस तरह से ये ज्वाइन हो गया है। एक और चेन ले लूंगी। तो यहाँ पे टोटल हमने दो चेन ली है। एक चेन तो हमने ज्वाइन करने के लिए लिया है पफ को, और उसके बाद एक एक्स्ट्रा चेन ले ली है। अब नेक्स्ट वाले में देखिए, नेक्स्ट वाला जो गैप है, लूप है, उसमें फिर से ये छह बार बनाऊंगी। एक बार हो गया है, दो बार हो गया है, तीन बार, चार, पांच, छः, छह बार हो गया। अब छह को इस तरह से ये एक कर दूंगी, चेन ले लूंगी ताकि एक चेन हो गई, अब ये दूसरी चेन हो गई। तो इस तरह से देखिए दो पफ स्टिचेस हमने यहाँ पे बना दिए हैं। अब फ्रेंड्स मैं वर्क को उल्टा कर दूंगी। अब देखिए दो पफ स्टिचेस के बीच में एक गैप है, इसमें मुझे फिर से यहाँ पे पफ स्टिचेस बनाने हैं, लेकिन यहाँ पे इस बार मैं तीन एक साथ बनाऊंगी। तो देखिए पहला पफ स्टिच बना रही हूँ, धागे को लंबा कर दिया है, एक हो गया है, दो बार हो गया है, तीन बार हो गया है, चार बार हो गया है, पांच बार हो गया है और ये छह बार हो गया है। अब इनको एक कर दूंगी, दो चेन ले लूंगी। तो इस तरह से एक पफ स्टिच जो है बन गया है और मुझे यहाँ पे सिमिलर वे में दो बार और बनाना है, मैं आपको करके दिखा रही हूँ। एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार, पांच बार, छह बार। तो ये दूसरे पफ स्टिचेस में छह बार इस तरह से मैंने ले लिया, दो चेन ले ली। अब तीसरा पफ स्टिच फिर से यहीं पे बनाना है, एक बार, दो बार। तो तीसरा पफ स्टिच भी मैं इस तरह से बना के आपको दिखाती हूँ। तो देखिए ये वाली रो में हमारे तीन पफ स्टिच बन गए हैं। तीसरे पफ स्टिच के बाद मैंने दो चेन ले लिए, वर्क को उल्टा करूंगी। अब देखिए तीन पफ स्टिच हैं तो दो गैप जो है हमारे बन गए हैं, तो हर गैप में मुझे तीन पफ स्टिच बनाने हैं। तो टोटल इस राउंड में हमारे छह पफ स्टिच बनेंगे। पहले वाले स्पेस में यहाँ पे बना रही हूं मैं, पहला पफ स्टिच बना रही हूं, तो ये छह बार हो गया है। अब मैं इसको चेन लेके पफ स्टिच बना दिया है पहला। इसी में मुझे दो पफ स्टिच और बनाने हैं ताकि तीन पफ स्टिच हो जाएं। तो देखिए पहले गैप में मैंने तीन पफ स्टिच बना दिए हैं। अब अगला जो गैप है, जो सेक, नीचे सेकंड और थर्ड पफ स्टिच के बीच में जो गैप है, उसमें मैं वहां पे गैप इस वजह से आ जाता है क्योंकि हम एक चेन लेते हैं, तो उस गैप में मैं अब फिर से तीन पफ स्टिच बनाऊंगी। तो देखिए पहला पफ स्टिच का पहला हमने ले लिया, दो बार ले लिया है, तीन, तीन बार ले लिया है, चार बार ले लिया है, पांच बार ले लिया है और ये छह बार ले लिया है। तो ये पहला पफ स्टिच कंप्लीट होने वाला है। चेन लूंगी दो बार, तो पहला पफ स्टिच बन गया है। इसमें मुझे तीन बार बनाने हैं, एक बार बना दिया है, तीन बार बना के आपको दिखाती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे मेरा ये राउंड का वर्क जो है कंप्लीट हो गया है। पहले वाले में भी तीन बन गए हैं और उसके बाद वाले में भी तीन बन गए हैं, तो टोटल हमने छह बना दिए हैं। दो चेन मैंने ले ली है, वर्क को उल्टा करूंगी।
अब देखिए इसके बाद मैं क्या कर रही हूँ, पहला और दूसरे पफ स्टिच के इस बीच में अब मुझे दो पफ स्टिच बनाने हैं। अब देखिए नीचे वाले राउंड में छह पफ स्टिच है तो पांच बार गैप आ गए हैं, तो हर पफ स्टिच, हर गैप में मुझे दो दो पफ स्टिच बनाने हैं। तो पहले वाले गैप में दो पफ स्टिच बनाऊंगी, तो पहले पफ स्टिच का एक बार हो गया है, दो बार हो गया है, तीन बार हो गया है, चार बार हो गया है, पांच बार हो गया है, छह बार हो गया है। अब मैं इनको ज्वाइन कर दूंगी, चेन ले लूंगी, दो चेन ले ली है। अब नेक्स्ट पफ स्टिच बन, इसी में एक और पफ स्टिच बनाऊंगी। तो अब हर गैप में मुझे दो दो पफ स्टिच बनाने हैं। एक बार हो गया है, दो बार हो गया है। इस तरह से मैं इस गैप में दो बार बनाऊंगी, फिर नेक्स्ट गैप में दो बार, और हर गैप में दो दो बार बनाऊंगी। तो राउंड के एंड में मेरे पास दस पफ स्टिच हो जाएंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, ये राउंड जो है कंप्लीट हो गया है। यहाँ पे टोटल दस पफ स्टिच जो है बना लिए हैं, दो चेन भी ले ली है, वर्क को उल्टा कर रही हूं मैं। अब देखिए दस पफ स्टिच की वजह से हमारे पास नौ गैप आ गए हैं, तो हम इनको कैसे कवर करेंगे। पहले वाले गैप में जाऊंगी, वहां पे पफ स्टिच बनाऊंगी इस तरह से, एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, छह यहाँ पे ले लिए हैं। अब इसका पफ बना दूंगी, दो चेन ले ली है। तो देखिए इस गैप में एक पफ स्टिच बन गया। अब सेम गैप में ही मैं दूसरा पफ स्टिच बनाऊंगी, एक बार, दो बार, तीन, जल्दी जल्दी करके दिखा रही हूं आपको, चार, पांच, छह, छह बार हो गया है। अब इसको ज्वाइन कर दूंगी, दो चेन ले लूंगी। तो ये एक ही स्पेस में हमारे दो पफ स्टिच बन गए हैं। अब नेक्स्ट वाले स्पेस में एक बार बनाऊंगी, फिर नेक्स्ट वाले में दो बार, फिर नेक्स्ट वाले में एक बार, फिर दो बार, फिर एक बार, ऑल्टरनेट इस तरह से चलेगा। तो देखिए नेक्स्ट वाले में एक बनाना स्टार्ट कर रही हूँ, नेक्स्ट गैप में डायरेक्ट जा रही हूँ और यहाँ पे एक बार ले लिया है। इस तरह से एक ही पफ स्टिच इस गैप में बनाऊंगी, तो ऑल्टरनेट चलेगा। और ये राउंड जो है कंप्लीट करके आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, वर्क मैंने ऑलमोस्ट कंप्लीट कर दिया है। यहाँ पे देखिए फर्स्ट वाले में मैंने दो बनाए, फिर एक बनाया है, फिर दो एक साथ बनाए हैं, फिर एक बनाया है, फिर दो एक साथ बनाए, फिर एक बनाया है, और ये देखिए लास्ट में फिर एक बनाया है और उसके लास्ट में दो। तो यहाँ पे मेरे टोटल ये फोर्टीन टाइम्स यहाँ पे पफ स्टिचेस बने हैं। तो यहाँ पे राउंड जो है कंप्लीट हो गया है और यहाँ पे हम धागे को कट करेंगे।
और अब एक चेन लेके नोट लगा दूंगी। तो इस तरह से देखिए हमारी डोल जो है, या डोल बोल सकते हैं इसको, गोपी बोल सकते हैं कृष्ण जी की, ये बनके तैयार हो गई है। फिनिशिंग करके एक बार मैं आपको दिखाती हूँ।
तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने फिनिशिंग कर दी है। यहाँ पे पफ स्टिचेस के हमारे टोटल छह राउंड्स बने हैं और यहाँ पे कंप्लीट हो जाता है छह राउंड से। पहले राउंड में दो थे, फिर तीन थे सेकेंड राउंड में, सॉरी पांच राउंड बने हैं और उसके बाद थर्ड राउंड में हमारे यहाँ पे छह हो जाते हैं, फोर्थ राउंड में हमारे पास दस हो जाते हैं और फिफ्थ राउंड में हमारे पास चौदह हो जाते हैं। तो इस तरह से टोटल पांच राउंड ही बने हैं। और यहाँ पे देखिए फेस की फ्रंट साइड कौन सी होगी ये मैं आपको बताती हूँ। वर्क हमने यहाँ से स्टार्ट किया था इस वाली तरफ से, बट हमारा फेस जो है ये वाला होगा क्योंकि ये वाली जो चीज है उभर जाती है। तो ध्यान रखिएगा यहाँ पे जो जो हमारा स्टार्टिंग का धागा होता है वो इस तरफ होता है, वो हम पीछे की तरफ लेके और उसको फिनिशिंग में ले जाएं। और फ्रंट साइड जो है हमारी ये वाली होगी और ये काफी अच्छा फेस जो है उभर के आता है, इसलिए फ्रंट साइड हम यही वाली रखेंगे। तो इस तरह से एक गोपी जो है हमारी बन गई है। हमें सारी की सारी गोपी इसी तरह से बनानी है। तो ये देखिए मैंने दो गोपियां और बना ली है, एक पिंक कलर में, लाइट पिंक कलर है ये, और ये डार्क ब्लू कलर में। तो इस तरह से दो गोपियां और बना ली और काफी ही प्यारी लग रही हैं। अब देखिए हमें इसका फेस बनाना है जो कि हम व्हाइट कलर से बनाएंगे और फिर हाथ बनाते हुए इनको जोड़ना भी है। तो अब गोपियां हम जोड़ेंगे साथ साथ। तो अब ये काम कैसे करेंगे ये मैं आपको बताती हूँ। तो ये देखिए यहाँ पे जब हम फेस बनाते हैं तो लास्ट में हम क्या करते हैं, यहाँ पे सिंगल क्रोशिया दो चेन, जिसकी वजह से गैप भी बन जाता है। सिंगल क्रोशिया दो चेन, सिंगल क्रोशिया दो चेन, इस तरह से हमने यहाँ पे वर्क किया हुआ है। तो नीचे भी यहाँ पे वर्क किया हुआ है सिंगल क्रोशिया दो चेन, जिसकी वजह से गैप बना हुआ है, फिर सिंगल क्रोशिया दो चेन। तो यहाँ पे ये दोनों, इन दोनों गैप में हम नीचे का पूरा वर्क करते हैं। तो ये देखिए ये वाला जो गैप है, मतलब कि राइट हैंड साइड वाला जो गैप है, सिंगल क्रोशिया दो चेन वाला, ये वाला, यहाँ पे हम अपना धागा अटैच करेंगे। crochet हुक मैं इसी में ऐड करूंगी और व्हाइट कलर का धागा यहीं अटैच करूंगी।
तो देखिए फ्रेंड्स, व्हाइट कलर का धागा मैंने ले लिया है, इसको ऐड करूंगी इस तरह से और यहाँ पे एक चेन ले लूंगी। तो ये व्हाइट कलर का धागा ऐड हो गया है। अब देखिए यहाँ पे तो मैंने डाल दिया, मैं तीन चेन लूंगी पहले, एक दो तीन। अब जो नेक्स्ट गैप है, ये वाला गैप है, मैं आपको अच्छे से दिखा देती हूँ। ये देखिए ये वाला गैप है, इसमें मैं सिंगल क्रोशिया करूंगी। तो सिंगल क्रोशिया एक बार फिर से आपको बता देती हूँ, crochet हुक इसमें डालूंगी, धागे को निकालूंगी तो crochet हुक में दो फंदे हो जाएंगे, दो को एक कर दूंगी धागे की हेल्प से। तो इस तरह से ये सिंगल क्रोशिया हो गया है। अब मैं तीन चेन लूंगी, एक दो तीन। अब फिर नेक्स्ट गैप में जाऊंगी, वहां पे भी सिंगल क्रोशिया करूंगी, और फिर तीन चेन लूंगी, फिर नेक्स्ट गैप में जाऊंगी, सिंगल क्रोशिया करूंगी, तीन चेन लूंगी और इसी तरह से अपना वर्क जो है कंप्लीट करूंगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, पूरा ऑलमोस्ट फेस जो है हमने कंप्लीट कर दिया है। व्हाइट की बॉर्डरिंग काफी प्यारी लग रही है। अब देखिए एक दो गैप्स हमारे रह गए हैं जिसमें हमने नीचे काम किया हुआ है, तो उसमें हम आपको दिखा रही हूँ कैसे करना है। तो देखिए गैप तो ये वाला है, यहाँ पे हम crochet हुक डालेंगे और यहां से नीचे से हम निकालेंगे, तो ध्यान रखिएगा इस तरह से हमें करना है। एक बार फिर से आपको दिखा रही हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, जाल crochet हुक ऊपर से नीचे कहाँ लेके जा रही हूँ, इसमें से, और निकालूंगी कहाँ से, इसके आगे वाला जो चेन है इसमें से। तो यहाँ पे हम सिंगल क्रोशिया करेंगे। अब तीन चेन लूंगी, नेक्स्ट वाले में भी बिल्कुल ऐसे ही करूंगी, नीचे से ऊपर से नीचे लेके जाऊंगी और आगे वाले से निकाल लूंगी और यहाँ पे सिंगल क्रोशिया करूंगी। अब देखिए फर्स्ट जो चेन है हमने वर्क यहीं से स्टार्ट किया था, फर्स्ट चेन में मैं स्लिप स्टिच कर दूंगी। तो देखिए डाल रही हूं, ये इस तरह से डाल लिया और स्लिप स्टिच से मैं इसको ज्वाइन कर दूंगी। तो यहाँ पे इस तरह से ये फेस जो है बन गया है। अब फ्रेंड्स देखिए मैं ये धागा जो है लंबा करके एक बार छोड़ दूंगी, निकाल दूंगी crochet हुक इसमें से। अब यहाँ पे ये जो राइट हैंड साइड वाला है इसी पफ में मैं इसकी जो चेन है नीचे उसके स्पेस में मैंने crochet हुक डाला है और ये धागा जो है उसमें से निकाल लूंगी। जो अभी हमने व्हाइट कलर का धागा छोड़ा था वो मैं उसमें से निकाल लूंगी। और अब यहाँ पे एक चेन लूंगी। अब इस चेन में हमें आगे का काम करना है, पफ बनाएंगे हम हाथ से, पफ, पफ जो है पूरा हाथ जो है पफ से ही पूरा बनाएंगे। तो देखिए यहाँ पे लंबा करूंगी धागे को, एक फंदा हो गया है। इस तरह से जैसे पफ बनाए थे छह बार लूंगी। चेन में मैं डालूंगी crochet हुक, धागे को निकाला लंबा कर दिया, इस तरह से दो बार हो गया है और ये छह बार करूंगी इस तरह से, तीन बार, चार बार, पांच बार और ये छह बार। तो छह बार हो गया। अब इन सबको एक साथ ले जाऊंगी धागे की हेल्प से, चेन ले लूंगी। तो इस तरह से एक पफ बन गया है। अब एक और चेन लूंगी, अब इस धागे को लंबा करूंगी और फिर से पफ बनाऊंगी इसके अंदर ही। तो दो हो गए हैं, तीन हो गए हैं, चार हो गया है, पांच हो गए हैं और ये छह हो गए हैं। और अब इसको एक साथ कर लूंगी।
दो चेन लूंगी और अब फिर से इस धागे को लंबा कर लूंगी और फिर से एक पफ और बनाऊंगी। तो ये देखिए तीसरा पफ भी इस तरह से बना लिया है। अब यहाँ पे तीन चेन लूंगी, एक दो तीन। अब नीचे चेन में फर्स्ट वाली जो चेन है पफ के जस्ट ऊपर वाली, उसमें सिंगल क्रोशिया कर दूंगी, फिर तीन चेन लूंगी, फिर से वहीं पे सेम जगह पे ही सिंगल क्रोशिया करूंगी, फिर तीन चेन लूंगी, फिर से वहीं पे सिंगल क्रोशिया कर दूंगी। अब इसके बाद देखिए यहाँ पे जो धागा है इसको लंबा कर दूंगी इस तरह से। अब यहाँ पे मैं फिर से पफ बनाऊंगी, नीचे उसी जगह पे बनाऊंगी जहां पे अभी मैं सिंगल क्रोशिया कर रही थी। तो वहां पे दो बार हो गया है ये, तीन बार हो गया है ये, चार बार हो गया है, पांच बार हो गया है और ये छह बार हो गया है। अब इनको एक साथ ले लूंगी, चेन ले लूंगी, दो चेन, और ये लंबा करूंगी। अब इसके बाद दो पफ और बनाऊंगी।
तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने दो पफ और बना लिए हैं। तो फाइनली अभी तक मैंने वर्क क्या किया है, यहाँ पे राइट हैंड साइड से मैंने अपना व्हाइट कलर का वर्क जो है स्टार्ट किया, पूरा ये चीज जो है घुमाई, यहाँ पे लेके आई, फिर मैंने हैंड्स की तरफ वर्क किया, इस तरह से हैंड्स बनाए, और फिर यहाँ पे मोड़ने के लिए मैंने ये वाला वर्क किया और फिर मैंने फिर से तीन पफ और बनाए। अब यहाँ पे देखिए क्रोशिया हुक यहाँ से निकाल लूंगी इस तरह से। अब देखिए इस हाथ को मुझे दूसरे इसमें जोड़ना है, तो यहाँ पे कैसे करूंगी, यहाँ पे देखिए वर्क जो है मैंने राइट हैंड साइड वाले से शुरू किया था, बट यहाँ पे ज्वाइन करने के लिए मुझे अब लेफ्ट हैंड साइड वाले चीज से वर्क स्टार्ट करना है। तो ये देखिए लेफ्ट हैंड साइड वाला जो ये गैप है, फिर से यही वाले जो गैप है जो सिंगल क्रोशिया दो चेन, सिंगल क्रोशिया दो चेन, सिंगल क्रोशिया दो चेन से बने थे, इन्हीं गैप में वर्क करना है। तो यहाँ पे इस वाले गैप को मैं उठाऊंगी जिन गैप में मैंने वर्क किया हुआ है। तो ये दो गैप्स हैं जिनमें मैंने नीचे वाला ये वर्क किया हुआ है। तो लेफ्ट हैंड साइड वाला जो वर्क है, ये गैप है, इसको उठाऊंगी, क्रोशिया इसमें से निकालूंगी और यहाँ पे मैं वर्क जो है स्टार्ट करूंगी। तो देखिए फ्रेंड्स, क्रोशिया तो इसमें डालूंगी, बट अभी पहले मैं धागा जो है यहाँ से बाहर की तरफ क्रोशिया लेके आऊंगी और धागा, ये वाला जो धागा है पहले ऐड करूंगी, फिर वर्क जो है इसमें से स्टार्ट करूंगी इस तरह से। तो पहले मैं यहाँ पे इस तरह से डालूंगी क्रोशिया और उसके बाद यहाँ पे वर्क करूंगी। तो अभी मैं ये ज्वाइन करती हूँ, दोनों हैंड्स जो हैं इसके साथ ज्वाइन हो जाएंगे और फिर आगे का वर्क करेंगे।
तो ये देखिए मैंने क्रोशिया ऐड कर लिया है। अब वो वाली जो गोपी है यहाँ पे ये वाला धागा जो है क्रोशिया में डालूंगी और अब मैं इसको ऐड करूंगी एक चेन लेके। अब देखिए थोड़ा सा वर्क जो है घुमा लूंगी। अब मैंने आपको बताया था उसी गैप में नीचे लेके जाऊंगी पहले। देखिए फिर से डाल रही हूं, जिस गैप में हमने क्रोशिया डाल रखा था उसी गैप में डालूंगी और आगे से निकाल लूंगी चेन में से, और यहाँ पे सिंगल क्रोशिया करूंगी। तीन चेन लूंगी, एक दो तीन।
अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे वर्क कर दिया है। अब या तो हम इस तरफ जाएं या हम इस तरफ, तो ये ध्यान रखिएगा नेक वाली तरफ जाना है, नीचे इस तरफ जाना है यहाँ पे, और फिर हम इधर आएंगे। तो ये ध्यान रखिएगा इस तरफ से वर्क नहीं करना है, नेक को पहले पूरा कंप्लीट करना है और उसके बाद इस तरह से सर्कल कंप्लीट करना है।
तो नेक्स्ट गैप में डाल रही हूँ, यहाँ पे भी चेन से निकालेंगे crochet इस तरह से और सिंगल क्रोशिया कर दूंगी, तीन चेन लूंगी। अब नेक्स्ट गैप में जाऊंगी। अब देखिए यहाँ पे कोई चेन से नहीं निकाला, बाहर की तरफ जो है निकाल दिया है। अब यहाँ पे सिंगल क्रोशिया कर रही हूँ, तीन चेन लूंगी, नेक्स्ट गैप में जाऊंगी, सिंगल क्रोशिया, तीन चेन, और इसी तरह से अपना ये फेस जो है इसका तैयार करूंगी। तो देखिए पूरा फेस जो है मैंने ऑलमोस्ट कंप्लीट कर दिया है, बस ज्वाइन करना बाकी रह गया है। सिंगल क्रोशिया किया, फिर तीन चेन किया। अब मुझे फर्स्ट वाला जो गैप काम किया था उसमें मुझे इसको स्लिप स्टिच से ज्वाइन करना है। तो देखिए जो गैप है इसमें जाऊंगी डायरेक्ट और यहाँ पे स्लिप स्टिच से इसको ज्वाइन कर दूंगी। तो इस तरह से पूरा फेस जो है बन गया है।
तो ये देखिए यहाँ पे हमारा जो है वर्क कंप्लीट हुआ और इस तरह से ये दोनों चीजें जो है, दोनों गोपी जो है जुड़ गई हैं। इनके हाथ जो है इस तरह से मिले हुए लग रहे हैं कि ये दोनों हैंड्स जो है इन्होंने ज्वाइन कर रखे हैं। तो काफी प्यारा लुक आ रहा है। अब देखिए हमने लेफ्ट साइड से इस बार वर्क शुरू किया था, घूम के हम इस तरफ आए लेफ्ट साइड में, जबकि हमें जाना अब राइट साइड में, तो हम क्या करेंगे, crochet हुक मैं यहाँ से निकाल दूंगी। अब देखिए जो right height, right hand side वाला जो पफ है पहला, ये वाला जो पफ है, ये देखिए यहाँ पे दो पफ हैं, एक ये वाला और ये वाला। तो राइट हैंड साइड वाला जो पफ है उसके ऊपर जस्ट जो गैप है उसमें मैंने crochet हुक इस तरह से निकाला है और यहाँ पे अब ये जो धागा है इसमें डाल दूंगी और अब, अब आगे का वर्क जो है मैं स्टार्ट करूंगी।
तो अब ये देखिए ये फंदा जो है टाइट करूंगी और इसको ले जाऊंगी, इस तरह से निकाल लूंगी और एक चेन ले लूंगी।
तो इस तरह से हम राइट हैंड साइड पे आ गए हैं यहाँ पे। अब हमें यहाँ पे जो है फिर से हाथ बनाना है, तो मैं यहाँ पे फंदे को लंबा करूंगी और जो पहली चेन है जो हमने अभी ली है उसके अंदर से मुझे वर्क करना है। तो ये देखिए इस तरह से जो नीचे अभी चेन बनाई है उसमें मैं crochet हुक डालूंगी और यहाँ पे इस तरह से दो बार हो गया है। इस तरह से पफ बनाऊंगी छह बार करके, तीन बार हो गया है, चार बार हो गया है, पांच बार हो गया है और ये छह बार हो गया है। अब यहाँ पे छहों का एक कर दूंगी, एक चेन लूंगी, अब एक और चेन लूंगी, अब फिर से पफ बनाऊंगी। तो इस तरह से ही पूरा हाथ जो है कंप्लीट करूंगी।
तो ये देखिए इस तरह से अब सेकंड वाला जो इधर का हैंड है वो भी हम स्टार्ट करेंगे बनाना और फिर फिर से जो थर्ड वाली गोपी है उसको इसी तरह से अटैच करेंगे जैसे ये दोनों हमने अटैच की है। बस ध्यान रखिएगा वर्क जब हम अटैच करते हैं तब हम लेफ्ट हैंड साइड से वर्क जो है स्टार्ट करते हैं, इस तरह से घूमते हैं एंटी क्लॉकवाइज और फिर यहाँ पे आ जाते हैं और फिर जो है हाथ बनाते हैं। जबकि स्टार्टिंग में हमने वर्क किया वो हमने राइट हैंड साइड से वर्क स्टार्ट किया और इस तरह से किया। तो यहाँ पे एकदम सही बैठता है, बट यहाँ पे थोड़ा सा अजीब हो जाता है कि हमें लेफ्ट हैंड साइड से वर्क करना पड़ता है, पूरा घूम के हम लेफ्ट हैंड साइड पे ही आते हैं और फिर राइट हैंड साइड में हमें जाना पड़ता है। तो इस तरह से अब मैं पूरी सारी की सारी गोपियां जो है ज्वाइन कर लूंगी और फिर आपको दिखाती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स सारी की सारी गोपियां जो है इस तरह से सेट हो गई है, हाथ से हाथ इनके जुड़ गए हैं और ये काफी ही प्यारी लग रही है। इस तरह से मैंने इसको सेट कर लिया है। लास्ट वाली जो गोपी है यहाँ पे देखिए मैंने धागा जो है छोड़ दिया है, इसको मुझे रेड कलर वाली से अटैच करना है। तो कैसे अटैच करेंगे, यहाँ पे देखिए जो स्पेस है जहां से हमने अपना ये नीचे वाला वर्क जो है स्टार्ट किया, ये वाला वर्क, वहां पे देखिए यहाँ पे ऊपर स्पेस है जहां से हमने वर्क स्टार्ट किया है, इसमें हम इसको स्लिप स्टिच से ज्वाइन करेंगे। तो देखिए ये वाला धागा तो मैंने इस तरह से लंबा करके छोड़ दिया है, crochet हुक मैं यहाँ पे इस तरह से डालूंगी और अब ये धागा जो है स्लिप स्टिच से ज्वाइन करूंगी।
तो देखिए क्रोशिया तो मैंने इसमें डाल दिया है। अब मैं ये वाला जो धागा है वो crochet में ऐड करूंगी, धागे को टाइट कर लूंगी। अब मैं स्लिप स्टिच से इसको ज्वाइन कर रही हूँ इस तरह से। यहाँ पे एक चेन ले लूंगी और अब मैं धागे को कट करूंगी। और एक और चेन ले लूंगी और नोट लगा दूंगी। तो इस तरह से ये हमारा जो है पूरा कंप्लीट हो गया है।
अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे मैं बॉर्डरिंग करूंगी सभी गोपियों पे, यहाँ पे लास्ट में हम बॉर्डरिंग करेंगे। अगर आप चाहें तो ये वाला पार्ट जो है स्किप कर सकते हैं। अब मैं आपको बताती हूँ एक गोपी पे बॉर्डरिंग कैसे करेंगे, उसी तरह से सिमिलर वे में सब पे हमें बॉर्डरिंग करनी है।
तो देखिए ये वाली मैंने एक गोपी ले ली है हाथ में। अब देखिए नीचे वाला जो लास्ट राउंड था इसके जो दो पफ के बीच में स्पेस है यहाँ पे मैं crochet हुक डाल रही हूँ।
तो इस तरह से यहीं पे हमें अपना वर्क जो है स्टार्ट करना है। तो देखिए अब मैं स्टार्ट कर रही हूँ यहाँ पे, इस तरह से मैंने ज्वाइन कर दिया एक चेन लेके। अब मैं यहाँ पे 5 चेन लूंगी, 1 2 3 4 5। अब देखिए इसी स्पेस में मुझे सिंगल क्रोशिया करना है। एक बार मैं सिंगल क्रोशिया फिर से आपको बता देती हूँ। क्रोशिया में एक फंदा है, अब उसी स्पेस में जाऊंगी, धागे को लूंगी, 2 फंदे हो गए, धागे की हेल्प से इसको एक कर दूंगी, तो ये सिंगल क्रोशिया हो गया है। अब मैं फिर से 5 चेन लूंगी, 1 2 3 4 5। अब नीचे फिर से उसी स्पेस में सिंगल क्रोशिया कर दूंगी, फिर से 5 चेन लूंगी, 1 2 3 4 5। अब नीचे फिर उसी स्पेस में सिंगल क्रोशिया कर दूंगी। तो यहाँ पे देखिए 3 बार हमने इस तरह से बनाया। एक बार मैं आपको वर्क दिखा देती हूँ। ये 3 बार हमने बनाया और ये काफी ही अच्छा लुक देगा। तो देखिए वर्क जो है काफी ही प्यारा लग रहा है। अब हमें क्या करना है, अब हमें 3 चेन लेनी है, 1 2 3, और नेक्स्ट स्पेस में जो दूसरे और तीसरे के बीच में स्पेस है, पफ के बीच में, यहाँ पे हमें सिंगल क्रोशिया से इसको ज्वाइन करना है। फिर से 3 चेन लूंगी और अब फिर से नेक्स्ट पफ में हमें इसको सिंगल क्रोशिया से ज्वाइन करना है। अब देखिए हमें यहाँ पे फिर से वो फ्लावर पत्तियों वाला जो एक स्ट्रक्चर बनाया था हमने, ये वाला, ये फिर से हमें बनाना है। तो 5 चेन लेंगे, 1 2 3 4 5, नीचे सिंगल क्रोशिया से जोड़ दूंगी। फिर से यही 5 पत्ती, 5 चेन लेंगे। तो देखिए ये वाला मैंने कंप्लीट कर लिया है। तो हम क्या कर रहे हैं, पहले वाले में पत्तियों वाला स्ट्रक्चर बना रहे हैं, दूसरे वाले पफ में हम, दूसरे वाले गैप में हम चले जाते हैं 3 चेन से, फिर अगले गैप में भी चले जाते हैं 3 चेन में, फिर से पत्तियां वाला स्ट्रक्चर बनाते हैं, फिर नेक्स्ट गैप में चले जाते हैं 3 चेन से, उसमें नहीं बनाते हैं, फिर नेक्स्ट गैप में जाते हैं उस 3 चेन से और फिर उसमें फिर से पत्तियों वाला स्ट्रक्चर बनाते हैं। ये पूरा करके मैं आपको दिखाती हूँ। तो देखिए लास्ट वाले गैप में भी मैंने ये काम कर दिया है। अब मैं धागे को कट करूंगी, एक चेन लगा के नोट बना लूंगी।
तो देखिए इसकी बॉर्डरिंग जो है काफी ही प्यारी लग रही है। इस तरह से हम सारी गोपियों की बॉर्डरिंग कर देंगे तो ये काफी ही प्यारा लगने लग जाएगा। और फ्रेंड्स अगर आप चाहें तो इसका फेस और ये हाथ बनाने से पहले, मतलब कि सारी गोपियों को जोड़ने से पहले भी इसकी बॉर्डरिंग कर सकते हैं। तो ये पूरों की बॉर्डरिंग, सारों गोपियों की बॉर्डरिंग करके मैं आपको दिखाती हूँ। तो देखिए इस तरह से मैंने सारी गोपियों की यहाँ पे बॉर्डरिंग कर दी और बहुत ही ज्यादा प्यारा लग रहा है। अब इसको हम घेरे के साथ अटैच करेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स इस तरह से मैंने घेरे के साथ इसको सेट कर दिया है। अब इसको हम सुई धागे की हेल्प से पूरा सिल देंगे, अच्छे से इसके साथ सेट करके अटैच कर देंगे। चोली की भी बॉर्डरिंग कर दूंगी। तो इस तरह से पूरा काम करके फिनिशिंग करके मैं आपको दिखाती हूँ। तो देखिए यहाँ पे मैंने सारी गोपियां ड्रेस के साथ अटैच कर दी, अच्छे से सिल दी और काफी ही प्यारा लग रहा है। इसके बाद देखिए यहाँ पे मैंने सिल्वर चेन से इसको डेकोरेट की है।
ये आप देख सकते हैं। यहाँ पे देखिए सिल्वर चेन इस तरह से आपको मिल जाएगी मार्केट में, ये काफी चौड़ी मिलती है, पर यहाँ पे मैंने इसकी सिंगल लड़ काट के यहाँ पे डेकोरेट की है। तो सिंगल लड़ भी मैं आपको दिखा देती हूँ। इस तरह से सिंगल लड़ मैंने काट ली और यहाँ पे मैंने फेस जो है इस तरह से डेकोरेट किया। इसके बाद देखिए यहाँ से यहाँ पे ये तारों की शेप के मैंने ये लगाए हैं, तो ये काफी ही प्यारा लुक दे रहा है। इस तरह से मैंने इसको डेकोरेट कर दिया है। तो फाइनली ये ड्रेस जो है बनके तैयार हो गई और काफी सुंदर लग रही है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज इसे लाइक कीजिएगा, ज्यादा से ज्यादा लोगों को शेयर कीजिएगा और कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा कि आपको ये थीम कैसी लगी। Thank you friends, Radhe Radhe.